जय हिंद विद्यार्थियों, आज हम एक नया चैप्टर आपके लिए लेकर आ रहे हैं। अक्सर एक डिमांड होती रहती है विभिन्न राज्यों द्वारा, वो है visheshrajyakadarja। इस बात को लेकर बहुत बहस चल रही है, विशेषकर जब से एनडीए की नई सरकार बनी और उसमें जेडीयू जो घटक दल के रूप में उसमें शामिल हुए हैं और उन्होंने ही बिहार राज्य को visheshrajyakadarja दिए जाने की बात कही है। स्पेशल कैटेगरी स्टेट्स जिनको बोलते हैं, ऐसे क्षेत्र, ऐसा ऐसा स्टेटस जो स्पेशल कैटेगरी स्टेटस के नाम से जाना जाता है, special category status. Special category status क्या होता है, इसको शॉर्ट में कह देते हैं एससीएस। इसकी चर्चा आजकल बहुत ज्यादा हो रही है, visheshrajyakadarja। विद्यार्थियों, हम इस पर चर्चा करने जा रहे हैं। बहुत ही ज्वलंत मुद्दा है, परीक्षा के लिए इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले बात आती है कि इसका इतिहास क्या है, visheshrajyakadarja, इसकी शुरुआत कहां से हुई थी। इसकी शुरुआत हुई थी 1969 में, जब डी आर गाडगिल, जो हमारे यहाँ एक अर्थशास्त्री हुआ करते थे, उन्होंने एक बात कही थी कि ऐसे राज्य जो ऐसे राज्य जो दुर्गम पहाड़ी क्षेत्रों के अंतर्गत आते हैं। पहला उन्होंने बताया दुर्गम पहाड़ी क्षेत्र, दूसरी बात जहां अंतरराष्ट्रीय बॉर्डर बॉर्डर हो और वहां थोड़ी मोड़ी टेंशन बनी रहती हो, टेंशनाइज्ड इंटरनेशनल बॉर्डर। दूसरा अंतरराष्ट्रीय सीमा। तीसरा विशेष एवं बहुल जनजातियां, मतलब जहां पर जनजाति समुदाय बहुत ज्यादा हो। चौथा, जहां पर जनसंख्या घनत्व कम हो। पांचवा, पर कैपिटा इनकम यानी प्रति व्यक्ति आय कम हो। छठवां, जहां की सामाजिक और आर्थिक स्थितियां तो सबसे पहले ऐसे क्षेत्र जो पहाड़ी हैं, हिली स्टेशन, हिली जहां एरिया है जहां पर हिल्स बहुत ज़्यादा हैं, अंतर्राष्ट्रीय सीमा जहां लगती हो, जहां पर बहुत सारी जनजातियां रहती हों, जहां जनसंख्या घनत्व कम हो यानी लो पॉपुलेशन डेंसिटी हो, जहां पर कैपिटा इनकम कम हो और जहां बहुत बड़े चैलेंजेस हों, सोशल और इकोनॉमिक चैलेंजेस हों, ऐसे क्षेत्र, ऐसे भारत के राज्य जहां ये स्थितियां निर्मित होती हों, उन्हें स्पेशल कैटेगरी स्टेटस दिया जा सकता है। ये बात 1969 में सबसे पहले डी आर गाडगिल अर्थशास्त्री द्वारा, जो कि पांचवें वित्त आयोग के उस समय कमिश्नर थे, पांचवें वित्त आयोग के वो मुख्य आयोग, पांचवें वित्त आयोग के अध्यक्ष थे वो, उन्होंने ये बात कही थी कि ऐसे राज्यों को हम विशेष राज्य का दर्जा दे सकते हैं। और उसी समय उन्होंने तीन राज्य बनाए थे, जम्मू कश्मीर और दो नॉर्थ ईस्ट के राज्यों को स्पेशल कैटेगरी का दर्जा दिया गया था। तो अब प्रश्न उठता है कि चलो ये तो मान लिया कि ये कंडीशन हो तो स्पेशल राज्य का दर्जा दिया जाएगा, लेकिन आखिर स्पेशल राज्य का दर्जा दिए जाने से फायदा क्या? क्या राज्य को ऐसा मिलने वाला है जिसके लिए हर राज्य, जैसे ही कोई नई पार्टी आती है, खासतौर से क्षेत्रीय पार्टी, वो सबसे पहले यही डिमांड रखती है कि हमारे राज्य को स्पेशल कैटेगरी का स्टेटस मिलना चाहिए। जितनी क्षेत्रीय पार्टियां सभी यही बात कहती हैं, अपने अपने राज्य को स्पेशल कैटेगरी का स्टेटस। आखिर क्यों, ऐसा क्या हो जाएगा? तो स्पेशल कैटेगरी का अगर स्टेटस मिल जाए तो उसका क्या फायदा होगा? तो उसके फायदे विद्यार्थियों हम जानने की कोशिश करते हैं। स्पेशल कैटेगरी में जो मुख्य फायदे हैं वो क्या हैं? सबसे पहला फायदा, जिस राज्य को स्पेशल कैटेगरी का दर्जा मिल जाता है उस राज्य में केंद्र सरकार द्वारा संचालित जितनी भी योजनाएं हैं, जितनी भी स्कीम्स हैं केंद्र सरकार की, उन सभी के लिए 90% खर्चा केंद्र सरकार देती है। अभी सरकारी जितनी भी केंद्र सरकार की योजनाएं हैं जब राज्यों में संचालित होती हैं तो उन पर केंद्र सरकार टू थर्ड से लेके थ्री फोर्थ तक खर्चा करती है, शेष पैसा राज्य सरकारों को देना होता है। कोई भी स्कीम आप ले लीजिए केंद्र सरकार की, अगर राज्य में चल रही है तो अधिक से अधिक केंद्र सरकार पचहत्तर परसेंट तक राशि देती है, पच्चीस परसेंट राज्य सरकार को खुद एड ऑन करना पड़ता है। अन्यथा कई योजनाएं ऐसी होती हैं जिनमें छियासठ परसेंट सेंट्रल गवर्नमेंट और रिमेनिंग वन थर्ड स्टेट गवर्नमेंट को लगाना पड़ता है। लेकिन अगर visheshrajyakadarja अगर किसी को मिल जाए, किसी राज्य को, तो फिर क्या होगा, केवल दस परसेंट पैसा ही राज्य को लगाना पड़ेगा, नब्बे परसेंट केंद्र सरकार देगी। ये पहला फायदा। तो पहला फायदा क्या है, नब्बे परसेंट तक केंद्रीय योजनाओं में केंद्र की हिस्सेदारी। दूसरा, केंद्र सरकार जब पैसा देगी, देती है हर साल राज्यों को, तो जितना पैसा राज्यों को दिया जाता है योजनाओं को लागू करने के लिए, उसका जो हिस्सा बच जाता है साल भर में, पूरा खर्च नहीं हो पाता, तो केंद्र सरकार उसे वापस ले लेती है और उसे लैप्स कर देती है। लेकिन अगर visheshrajyakadarja मिल जाए तो वो कैरी फॉरवर्ड हो जाता है। समझ में आई बात? जितना पैसा किसी भी स्कीम को चलाने के लिए केंद्र सरकार देती है, अगर पूरा पैसा खर्च नहीं हो पाया तो वो पैसा लैप्स हो जाएगा। इसीलिए राज्य सरकारें कई बार जब जब वित्त वर्ष खत्म होने वाला होता है तो तेजी से पैसा खर्च करने की कोशिश करती है, और इसी जद्दोजहद में भ्रष्टाचार बहुत होता है। तेजी से पैसा आप खर्च तो कर रहे हो, फिर इसमें क्या होता है, कई अधिकारी डरते भी हैं, कहीं ऐसा ना हो बाद में पोल खुल जाए, क्योंकि तेजी से पैसा खर्च होगा तो तेजी से तो खर्च कैसे करोगे, खर्च करने के लिए आपको सब चीजें बतानी भी तो पड़ेंगी, आपको हर चीज ब्लैक एंड व्हाइट में शो तो करनी पड़ेगी ना। लेकिन कई बार इसी में भ्रष्टाचार बहुत होता है, तो अधिकारी डरते हैं, तो वो आसानी से बिल पास नहीं होने देते। नतीजा ये होता है कि बहुत सारा पैसा जो दिया गया था विकास के लिए वो यूज ही नहीं हो पाता, ज्यों का त्यों वापस हो जाता है केंद्र सरकार को, और केंद्र सरकार उसे लैप्स कर देती है। फिर अगले साल प्लानिंग में जो खर्चा सरकार देगी वो नए सिरे से देगी। लेकिन अगर visheshrajyakadarja दे दिया गया तो जो पैसा बच गया है वो कैरी फॉरवर्ड होके मिलेगा। इस साल अगर एक हजार करोड़ मिले थे और अगले साल बारह हजार, इस साल एक हजार करोड़ मिले और दो सौ करोड़ बच गए, आठ सौ करोड़ ही खर्च कर पाए हो आप, तो अगले साल मिलने वाले, मान लो अगले साल बारह बारह सौ करोड़ मिलता है, तो ये दो सौ करोड़ उसमें और जुड़ के चौदह सौ करोड़ हो जाएगा आपका। इस तरह से कैरी फॉरवर्ड होता है पैसा, लैप्स नहीं होता। ये दूसरी बात हो गई। तीसरी बात एक ये है कि ऐसे राज्यों को टैक्सेस में रिबेट मिलता है। खासतौर से कौन-कौन से टैक्स? वो है एक्साइज यानी उत्पाद कर और सीमा शुल्क। सीमा शुल्क, सीमा शुल्क को कहते हैं कस्टम ड्यूटी। उत्पाद कर यानी एक्साइज ड्यूटी। एक्साइज ड्यूटी क्या होती है? किसी भी राज्य में जो उत्पादन होगा उस उत्पादन पर टैक्स लगता है। उस राज्य से अगर कोई सामान बाहर जाता है तो सीमा पर टैक्स लगता है। बाहर से कोई भी सामान उस राज्य में जाएगा तो टैक्स लगेगा। तो सीमा पर लगने वाले टैक्स को सीमा शुल्क कहते हैं। ये इंटरनेशनल बॉर्डर पर लगता है, क्योंकि आप बॉर्डर पार कर रहे हो तो सरकार कस्टम उसमें उसमें सीमा शुल्क लेती है, कस्टम ड्यूटी लेती है। साथ ही और दो टैक्स, वो है इनकम टैक्स यानी आयकर और निगम कर, कारपोरेशन टैक्स। इन दोनों में भी छूट मिलती है। तो सरकार visheshrajyakadarja जिसे देती है उस राज्य में सरकार की क्या, सरकार क्या चाहती है कि उस राज्य का विकास हो। और विकास कैसे होगा? वहां इंडस्ट्री आनी चाहिए। और इंडस्ट्री कैसे आएगी, क्यों जाएगी कोई इंडस्ट्री ऐसे पिछड़े हुए राज्य में? अगर उसको प्रलोभन दिया जाए, उसको प्रलोभन यह दिया जाता है कि कारपोरेशन टैक्स तुम्हें कम देना पड़ेगा, हम तुम्हें छूट देंगे कारपोरेशन टैक्स में, फला जगह जाके बिहार में जाके आप इंडस्ट्री लगा लो, तो कारपोरेशन टैक्स में छूट मिल जाएगी। वहां के लोगों को इनकम टैक्स में छूट मिल जाएगी। वहां कंपनियों पर लगने वाला उत्पाद शुल्क और सीमा शुल्क ये कम लगेगा। इस तरह से विभिन्न प्रकार की रियायतें दी जाती हैं, कंसेशन दिए जाते हैं वहां पर, वहां के लोगों को भी और वहां स्थापित कंपनियों को भी, ताकि वहां का विकास हो सके, ये अपेक्षा की जाती है। इसके साथ ही सरकार हर साल जो फंड रिलीज करती है राज्यों के लिए, उनमें visheshrajyakadarja प्राप्त राज्यों को प्रेफरेंस दिया जाता है। उनको सबसे ज्यादा फंड मिलता है सरकार द्वारा। हमेशा visheshrajyakadarja जैसे मिल जाता है उसे ज्यादा फंड दिया जाता है। वहां सरकार की स्पेशल स्कीम्स लागू होती हैं, विशेष योजनाएं चलती हैं ताकि वहां का विकास किया जा सके। यही कारण है कि हर राज्य अपने अपने राज्य के लिए चाहता है कि वहां की सरकारें चाहती हैं कि visheshrajyakadarja हमको मिल जाए। तो इतना सब कुछ एक जद्दोजहद चल रही है। आज कौन-कौन से ऐसे राज्य हैं जिन्हें विशेष राज्य का दर्जा मिल चुका है? परीक्षा के लिए इंपॉर्टेंट है। ग्यारह राज्यों को विशेष राज्य का दर्जा प्राप्त हो चुका है। ये ग्यारह राज्य याद रखना बहुत आसान है। नॉर्थ ईस्ट के सभी हिल स्टेशन हैं, सबकी डेंसिटी बहुत कम है, वहां ट्राइबल पॉपुलेशन बहुत ज्यादा है, इसीलिए सात राज्य, एक दो तीन चार पांच छह सात और आठवां ये सिक्किम, तो सात नॉर्थ ईस्ट के राज्य और आठवां सिक्किम, इन सबको, ये आठों राज्य इस समय विशेष राज्य का दर्जा इनको मिला हुआ है। इसके अलावा दो और हिली स्टेट्स हैं, वो हैं हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड। ये नौ, दस, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड, इनको भी विशेष राज्य का दर्जा मिला हुआ है। और पूरे भारतवर्ष में किसी एक राज्य को दर्जा मिला है तो वो है तेलंगाना। कुल मिला के ग्यारह राज्य हैं जिन्हें स्पेशल कैटेगरी स्टेटस मिला हुआ है वर्तमान में ग्यारह राज्यों को। तेलंगाना का जब जब विभाजन हुआ था, किससे हुआ था? आंध्र प्रदेश से। तभी इस भाग को एक गरीब भाग समझकर या इसका नए सिरे से विकास करने के लिए, क्योंकि अलग हुए राज्य का विकास करना आसान नहीं होता, तो उसी समय जो मांग चल रही थी उस मांग को ध्यान में रखकर समीकरण ऐसे बन गए। 2014 में जब तेलंगाना बना था तब ऐसे समीकरण बने कि उसे विशेष राज्य का दर्जा मिल गया। और जब से तेलंगाना को विशेष राज्य का दर्जा मिला तब से जिसको देखो वही राज्य विशेष राज्य का दर्जा चाहता है। वास्तव में गरीबी के आधार पर हिंदुस्तान में चार राज्यों को बीमारू राज्य कहा जाता था। बीमारू राज्य क्या है, पहले इसको आप समझें। एक शब्द है बीमारू। आशीष बोस एक डेमोग्राफर हुआ करते थे, आशीष बोस भूजननांकिकी, एक ऐसे समझें एक भूगोलविद थे और इतिहासकार भी और, और इकोनॉमिस्ट भी थे। उन्होंने 80 के दशक में एक शब्द निकाला बीमारू, B I for Bihar, M A for Madhya Pradesh, R for Rajasthan, U for Uttar Pradesh. इन चार राज्यों को बीमारू राज्य कहा गया, बीमार राज्य कहा गया। बीमार हैं ये। क्यों बीमार हैं? क्योंकि आर्थिक स्थिति इनकी अच्छी नहीं है, गरीब हैं, पर कैपिटा इनकम है कम है इनकी, इसलिए इन चार राज्यों को बीमारू राज्य कहा जाता था। अब बिहार से निकल गया झारखंड, बिहार से निकला झारखंड, मध्य प्रदेश से निकला छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश से निकला छत्तीसगढ़ और उत्तर प्रदेश से निकला उत्तराखंड। कितने हो गए राज्य? सात। तो उसके बाद जब यह विभाजन हुआ तो सात राज्य बीमारू हो गए। जो चार थे वो बढ़ के अब सात हो गए। समय के साथ धीरे धीरे राज्यों ने अच्छी तरक्की की, तो अच्छी तरक्की की तो मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश आज बीमारू राज्य की श्रेणी से बाहर हो गए। अब बीमारू राज्य केवल दो ही बचे हैं, बिहार और राजस्थान।
केवल बिहार और राजस्थान, इन तीनों राज्यों को तो बीमारू होते हुए भी इन्होंने अब विकास कर लिया और आज ये भी बीमारू राज्य नहीं है। लेकिन बिहार और राजस्थान आज भी बीमारू राज्य हैं। परीक्षा के लिए इंपॉर्टेंट प्रश्न है, वर्तमान में बीमारू राज्य की श्रेणी में कौन कौन से राज्य आते हैं या सबसे गरीब भारत के कौन से राज्य हैं? तो उनमें नंबर वन बिहार, नंबर दो राजस्थान, ये सबसे गरीब राज्यों की श्रेणी में आते हैं। कई बार ये बोला जाता है कि सारे हिंदी भाषी राज्य ही बीमारू क्यों थे? देखिए आप हिंदी भाषी हैं कि नहीं? सातों राज्य ये सभी हिंदी भाषी हैं, यही सातों के सातों राज्य बीमारू राज्य थे। सबसे ज्यादा पॉपुलेशन भी इन्हीं राज्यों की थी। लेकिन इन राज्यों को अगर ये माना जाता कि visheshrajyakadarja दिया जाए तो क्या जो शर्तें लिखी थी उस श्रेणी में आते हैं? ये नहीं आते। केवल माना कि बिलो पॉवर्टी लाइन में रहने वाले लोगों की संख्या ज्यादा है, क्या केवल इस आधार पर भी उन्हें बीमारू राज्यों को स्पेशल कैटेगरी स्टेटस दिया जा सकता है? नहीं। इसीलिए जब स्पेशल कैटेगरी स्टेटस जैसा शब्द बनाया गया था तो उस समय यह भी कहा गया था कि आने वाले समय में राज्यों में प्रतिस्पर्धा होगी ऐसा स्टेटस पाने के लिए, लेकिन जब तक फेवरेबल कंडीशन ना हो तब तक ना दिया जाए। और ये गाडगिल ने स्पष्ट रूप से बोला था। यही कारण है कि बार-बार बिहार को visheshrajyakadarja दिए जाने की मांग उठती है, उसको नकार दिया जाता है। हाँ, पैकेज जरूर अच्छा दिया जाता है ताकि बिहार में विकास हो जाए। अपनी तरफ से सरकार पूरी कोशिश करती है। यहाँ एक प्रश्न और याद रखिएगा, केंद्र सरकार एक बड़ा फंड रिलीज करती है राज्य सरकारों को, एक बड़ा फंड हर साल रिलीज करती है। वो फंड कहां से आता है? केंद्र सरकार के पास जो रेवेन्यू कलेक्शन होता है, टैक्स से जो पैसा आता है, उसका बयालीस परसेंट हिस्सा राज्य सरकारों को दे दिया जाता है। यह परीक्षा के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। केंद्र सरकार अपने टैक्स कलेक्शन का बयालीस परसेंट, forty two percent state government को रिलीज करती है, अनुदान देती है, ताकि स्टेट गवर्नमेंट उस पैसे से अपना विकास कर सके, राज्य का विकास कर सके। इसलिए यह परीक्षा के लिए इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि कितने प्रतिशत केंद्र सरकार द्वारा टैक्स कलेक्शन से प्राप्त होने वाले पैसे का कितने परसेंट फाइनेंस कमीशन की सिफारिश के अनुसार कितने परसेंट वो पैसा राज्य सरकारों को जाता है। तो फाइनेंस कमीशन ने यह सिफारिश की थी दो हज़ार पंद्रह में कि पहले बत्तीस परसेंट पैसा ज्यादा जाया करता था, अब वो बयालीस परसेंट कर दिया गया है, थर्टी टू परसेंट से बढ़ाकर फोर्टी टू परसेंट कर दिया गया है। तो केंद्र सरकार हर साल वो जो फोर्टी टू परसेंट पैसा रिलीज करती है उसमें से एक बड़ा हिस्सा visheshrajyakadarja प्राप्त राज्यों को जाता है। वैसे उस पैसे को देने की परंपरा यह है कि जहां जनसंख्या ज्यादा वहां ज्यादा दिया जाए, तो स्वाभाविक है यूपी को उसका सबसे बड़ा हिस्सा जाता है। लेकिन इन क्षेत्रों की जनसंख्या तो बहुत कम है, फिर भी इनको पैसा जनसंख्या के हिसाब से नहीं, वहां के पिछड़ेपन के हिसाब से दिया जाता है, उनके visheshrajyakadarja प्राप्त होने के कारण उनको दिया जाता है।
तो ये विद्यार्थियों, ये बीमारू राज्य की जो कल्पना है ये सबसे पहले आशीष बोस ने की थी। आशीष बोस बंगाल के जो डेमोग्राफर थे, उन्होंने ये विशेष रूप से ये कल्पना की थी, बीमारू राज्य की कल्पना उन्हीं की देन है। और visheshrajyakadarja ये गाडगिल की देन है, डी आर गाडगिल की देन है। धनंजय रामचंद्रन गाडगिल उनका नाम था, इन्हीं के नाम पर तीसरा फाइव ईयर प्लान आया था, इसे गाडगिल फार्मूला के कहते हैं। गाडगिल फार्मूला पे आधारित जो भारत की पंचवर्षीय योजना थी थर्ड, वो गाडगिल फार्मूला पे आधारित थी। और गाडगिल ने ही जो फार्मूला दिया था विशेष राज्य के दर्जा के लिए, वो भी इन्हीं की देन है। तो परीक्षा में प्रश्न आता है कि विशेष राज्य का दर्जा के लिए गाडगिल फार्मूला कौन सी पंचवर्षीय योजना में आया, तो आप कहेंगे चौथी पंचवर्षीय योजना में, क्योंकि चौथी पंचवर्षीय योजना 69 से जाल लागू हो गई थी। और थर्ड पंचवर्षीय योजना वो तो 66 तक ही थी, वो 66 में ही खत्म हो गई थी। तो वो तीसरी पंचवर्षीय योजना का पूरा प्रारूप भी गाडगिल ने ही तैयार किया था और वही पांचवें वित्त आयोग के फिर अध्यक्ष भी बने थे और उन्हीं ने ये फिर नया लेकर आए थे। पांचवा वित्त आयोग उसी गाडगिल फार्मूले पे आधारित ये चीज visheshrajyakadarja जैसा शब्द ये लेकर आए। तो ऐसे परीक्षा में अगर प्रश्न आए तो आप उनके जवाब दे सकें। तो आपके लिए जो महत्वपूर्ण था, आजकल बहुत चर्चा में चल रहा है, इसलिए मुझे लगा इस पर चर्चा कर ली जाए। तो आप लोग विद्यार्थियों अगर ऐसा प्रश्न आ जाए तो उसका जवाब देने में आप सक्षम हो जाओगे। तो मैं आशा करता हूँ आपको ये चीज़ अच्छी लगी होगी, समझ में आई होगी। कभी-कभी करंट अफेयर्स से रिलेटेड भी कुछ ऐसे टॉपिक होते हैं जिन्हें मैं बीच-बीच में लेकर आऊँगा और आपके ज्ञान का और उसमें इजाफा करने की कोशिश करेंगे। जय हिंद।